जो हाल सानिया मिर्जा का हुआ वही हाल Sonakshi Sinha का भी होगा, क्योंकि Sonakshi Sinha एक मुसलमान लड़के Zaheer Iqbal से शादी कर रही है। और ये बातें मैं नहीं कह रहा दोस्तों, बल्कि सोशल मीडिया पे हर जगह यही चल रहा है। और उसका रीजन ये है कि Sonakshi Sinha के इस शादी से एक बहुत बड़ा समाज, एक बहुत बड़ा तबका, एक बहुत बड़ा जमात पूरी तरह से नाराज है। लेकिन मैं आपको Bollywood के ऐसे दर्जनों उदाहरण देने जा रहा हूं जिनकी शादी और तलाक की खबरें देख के आप भी कहेंगे कि साला यहां कब किसका किस पर दिल आ जाए और कब कौन किससे किस बात पे तलाक ले ले, शादी टूट जाए, कह ही नहीं सकते। यहां Bollywood में तो हिंदू मुसलमान से कोई लेना देना है ही नहीं, और अगर कोई हिंदू मुसलमान कर रहा है तो वो सिर्फ और सिर्फ हमारे और आपके दिल में जहर और नफरत बो रहा है, क्योंकि Bollywood का खेल अलग है और हमारा और आपका खेल अलग। और हमने इस लिस्ट में पहला नाम दिया है समांथा रुथ प्रभु का, साउथ की मोस्ट ब्यूटीफुल एक्ट्रेस, अपने जीवन में बहुत ज्यादा सक्सेसफुल और एक समय में इस देश की नेशनल क्रश। आज भी समांथा रुथ प्रभु क्या कमाल की लगती हैं। इनकी शादी होती है नागा चैतन्य से। नागा चैतन्य साउथ के ये भी जाने माने अभिनेता, इतने बड़े अभिनेता कि बहुत सारे लोग साउथ में इनको भगवान मानते हैं। और इन दोनों की जोड़ी एक फ्रेम में देख के आप भी कहेंगे कि भगवान ने क्या कमाल की जोड़ी बनाई है। लेकिन 2017 में इन दोनों की शादी होती है, 2021 में तलाक हो जाता है, 4 साल के अंदर। बताइए कौन हिंदू कौन मुसलमान। दूसरा नाम करिश्मा कपूर, करीना कपूर की बड़ी बहन करिश्मा कपूर, इनकी शादी होती है संजय कपूर से, 2003 में शादी होती है, 2016 में तलाक हो जाता है। तीसरा नाम चित्रांगदा सिंह, वो आपने गाना सुना होगा, कुंडी मत खड़काओ राजा सीधे अंदर आओ राजा, वही वाली चित्रांगदा सिंह। इनकी शादी होती है ज्योति रंधावा से, जो भारतीय गोल्फर थे, 2001 में शादी, 2014 में तलाक। कौन हिंदू कौन मुसलमान सर। मनीषा कोइराला, संजय लीला भंसाली की जो लेटेस्ट वेब सीरीज आई थी हीरा मंडी, इसमें इन्होंने किरदार निभाया और जम के सुर्खियां बटोरी। इनकी शादी हुई थी सम्राट दहल से, 2012 में तलाक भी हो गया। कौन हिंदू कौन मुसलमान, क्यों हुआ तलाक, किसने किसको फंसाया, किसने किसको लूटा, किसने किसका यूज किया है, दम तो बताइए आप। खैर अभी तो मैंने ऐसे लोगों का नाम लिया, हो सकता है इनमें से कुछ लोगों का नाम आप न जानते हो, लेकिन अब मैं ऐसे लोगों का नाम लेने जा रहा हूं जिनका नाम आप जानते ही जानते। आमिर खान। आमिर खान पहले रीना दत्त से शादी करते हैं 1986 में, 2002 में तलाक हो जाता है और फिर ये किरण राव से शादी कर लेते हैं 2005 में, और 2021 में तलाक हो जाता है। मतलब जवानी में शादी की आमिर खान ने किरण राव से और बुढ़ापा में तलाक ले लिया और अब फिर से सेटल होने का सोच रहे हैं। तो आप कहेंगे आमिर खान वो तो हमें पहले से नाम से ही पता चल रहा है भाई। चलिए ठीक है, नीचे आइए। संजय दत्त, नाम तो सुना ही होगा। संजय दत्त पहले ऋचा शर्मा से शादी करते हैं, 1996 में ऋचा शर्मा का निधन हो जाता है तो रिया पिल्लई से शादी कर लेते हैं और रिया पिल्लई को तलाक देके फिर से मान्यता से शादी कर लेते हैं।
तीन तीन शादियां करते हैं संजय दत्त। आमिर खान ने तो अभी दो ही शादियां की है और दो ही तलाक दिया है, संजय दत्त तो तीन पे पहुंच गए। और इसके बाद भी संजय दत्त की एक फिल्म आई थी संजू, जिसमें संजय दत्त ने खुलासा किया था कि एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस नहीं बल्कि तीन सौ आठ लड़कियों को के साथ वो सोए। सही सुना सर आप। और कहा उन्होंने कि कोई कंफ्यूजन मत रखिएगा, कोई दिक्कत ना हो, आप तीन सौ पचास जोड़ लीजिए। अब संजय दत्त से नीचे आइए। अब संजय दत्त के बाद एक और नाम लेने जा रहा हूं, किशोर कुमार। किशोर कुमार कमाल के गायक, आज भी उनकी गायकी की बराबरी मुझे नहीं लगता कि कोई और कर पा रहा है। किशोर कुमार ने चार चार शादियां की थी। पहले लीना चंद्राकर से इन्होंने शादी की, उसको तलाक दिया, फिर रूमा घोष से शादी की, इसके बाद मधुबाला से शादी की। चलती का नाम गाड़ी, इस फिल्म में मधुबाला से मिले। मधुबाला कमाल की लगती थी, बहुत कंट्रोवर्शियल शादी थी, लेकिन मधुबाला से इन्होंने शादी की और मधुबाला के बाद योगिता बाली से फिर शादी की। किशोर कुमार ने चार चार शादियां की थी। इसके बाद करण सिंह ग्रोवर, इनका भी आपने नाम सुना होगा, जो फिलहाल बिपाशा बसु के साथ इन्होंने शादी कर ली है। इससे पहले ये श्रद्धा निगम के साथ इन्होंने शादी की थी और जेनिफर विंगेट के साथ। मतलब करण सिंह ग्रोवर भी तीन तीन शादियां कर चुके हैं। आप खोजते रहिए कौन हिंदू कौन मुसलमान, किसने किसको फंसाया, किसने क्या किया, किसने धर्म परिवर्तन किया, क्या किया नहीं किया, आप सर्च करिए बॉस, मैं आपको लिस्ट दे रहा हूं। और नीचे आइए, ऋतिक रोशन, ये भी आपने नाम सुना होगा। सुजैन खान से इन्होंने विवाह किया और सुजैन खान को तलाक भी दे दिया, पता नहीं किसका दोस्त था या क्या था। और अब ऋतिक रोशन फिलहाल सिंगल हैं, किसी और लड़की के साथ ऐसे एयरपोर्ट इधर उधर पे घूमते रहते हैं। फरहान अख्तर, आपने नाम सुना होगा, इन्होंने अधुना भवानी के साथ शादी की और फिर उसको तलाक दे दिया। सैफ अली खान, ये भी आपने नाम सुना होगा, अमृता सिंह से इन्होंने शादी की थी, अमृता सिंह को तलाक दे दिया और इसके बाद फिर करीना कपूर से शादी की। करीना कपूर जो इनसे बारह साल छोटी हैं। और सैफ अली खान और करीना कपूर की जब शादी हुई, बवाल तब भी हुआ था, तब भी हिंदू मुसलमान फलाना ढिमकाना पता नहीं क्या क्या बातें हो ही रही थी। प्रभु दे प्रभु देवा ने भी रामलता से शादी की, रामलता को तलाक दिया। अरबाज खान ने मलाइका अरोड़ा से शादी की, मलाइका अरोड़ा को तलाक दिया। इसके बाद अब अरबाज खान ने दूसरी शादी कर ली है। कमल हासन, इनका भी आपने नाम सुना होगा। पहले ये वीणा गणपति से शादी करते हैं, तलाक देते हैं, फिर सारिका से शादी करते हैं, फिर से तलाक देते हैं, फिर ये गौतमी से शादी करते हैं। मतलब कमल हासन ने भी तीन तीन शादियां करी। कबीर बेदी पहले प्रतिभा बेदी से शादी करते हैं, तलाक देते हैं, फिर निक्की बेदी से शादी करते हैं, फिर से तलाक देते हैं और फिर परवीन दुसांझ से शादी करते हैं। इस लिस्ट में अगला नाम आता है राज कुंद्रा का। राज कुंद्रा जो पहले कविता कुंद्रा से शादी करते हैं दो हज़ार तीन में, दो हज़ार छह में ही तलाक दे देते हैं और फिर शिल्पा शेट्टी से ब्याह कर लेते हैं। और जब शिल्पा शेट्टी से शादी होती है तो कविता कुंद्रा ये कहती हैं कि अब राज कुंद्रा मुझे क्यों चाहेगा, राज कुंद्रा को मेरे से ज्यादा सुंदर लड़की मिल गई है, मेरे से ज्यादा फेमस लड़की मिल गई है तो वो शिल्पा शेट्टी की तरफ चला गया और मुझे छोड़ दिया। श्रीदेवी के पति बोनी कपूर को आप जानते होंगे। बोनी कपूर ने पहले मोना सूरी से शादी की थी, मोना सूरी को उन्होंने तलाक दिया और फिर श्रीदेवी से शादी की। तो यहां शादी, प्यार, तलाक, क्या हिंदू क्या मुसलमान, sir, it is a Bollywood, यहां स्वैग अलग होता है। अब मैंने एक छोटा सा आपको, मतलब 12 से ज्यादा तकरीबन 20 लोगों के मैंने नाम बताए जिन्होंने शादियां की, तलाक किया, तलाक किया, शादियां की। इसमें कई सारे एक्ट्रेस का नाम है, कई सारे हीरो का नाम है, हीरोइन का नाम है। अब आप बताइए इस लिस्ट में रियल में आप खोज सकते हैं कि हिंदू कितने हैं, मुसलमान कितने, किसने किसको फंसाया, किसने किसको किस वजह से तलाक लिया। अब अगर Sonakshi Sinha ये मोहम्मद, ये इकबाल जो भी मुसलमान है इससे शादी कर रही हैं और कल गए तलाक हो जाता है तो आश्चर्य वाली कोई बात नहीं है, बल्कि आप आज ही उस चीज के लिए मेंटली तैयार बैठिए कि ये खबर आ सकती है, बहुत बड़ी बात है नहीं, क्योंकि Bollywood में ये हर रोज का काम है। इसलिए अगर मैं सच कहूं तो Sonakshi Sinha के इस लड़के से शादी करने पे ना तो मुझे कोई आपत्ति है, ना मुझे कोई आश्चर्य है, और कल गए अगर तलाक हो जाता है तो भी मुझे कोई आश्चर्य नहीं होगा, क्योंकि यहां यही धंधा है, यहां हर रोज का यही खेल है, यहां पैसों के लिए कौन किधर किधर बिक जाता है, किसको किससे प्यार हो जाता है, कब कौन किससे तलाक ले लेता है, you can't say. तो अगर आप Bollywood के बारे में हिंदू मुसलमान करके, वो भी स्पेशली शादी विवाह और तलाक को लेकर सोचते हैं, तो यकीन मानिए आपके दिमाग में अगर कुछ भरा है तो सिर्फ और सिर्फ भूसा भरा है। प्लीज उसको निकालिए, ले जाके बाथरूम में फ्लश करिए, अपने दिमाग का इलाज कराइए और अलग तरीके से सोचना शुरू करिए। हालांकि फिर भी आप इस मुद्दे पे क्या सोचते हैं हमें बता सकते हैं, मेरे लिए लेके निगेटिव कमेंट्स कर सकते हैं, पॉजिटिव कमेंट्स भी कर सकते हैं, अपनी राय भी दे सकते हैं। देखने के लिए धन्यवाद। आप देख रहे थे पब्लिक Platform, मेरा नाम कुमार।